कॉंग्रेस का सियासी मन्थन उत्रप्रदेश में सभी 80 सीटों पर चुनाव लड़ेगी कॉंग्रेस घाटी में मुतबेड 12 लाख का इनामी आतंगवादी जीनत मारा गया प्रधान मंत्री मोदी और रमन सिंग आये साथ नजर मोदी ने कहा गुरु गोविन सिंग ने देश को जोड़ा मुख्यमंत्री भुपेश बगेल के निशाने पर रमन सिंग कहा वो दोग चनाने वाले मुख्यमंत्री थे और हिमाचल में हुई फिर बर्फवारी फिलहाल कम नहीं होगी सर्दी नमस्कार मैं हूँ शेफाली आप देख रहे हैं दखाल लिउजब खबरे विस्तार से सबसे पहले बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से आगामी लोगसभा चुनाव में कॉंग्रेस उत्तर प्रदेश की सभी 80 सीटों पर चुनाव लड़ेगी इससे पहले समाजवादी पार्टी और बहुजन समाज पार्टी ने यूपी में गड़बंधन कर 78 सीटों पर चुनाव लड़ने का ऐलान किया था सपा बासपा के गड़बंधन के बाद रवीवार को लखनव में कॉंग्रेस नेताओं के अहम बैठक हुई इसमें गुलाम नवी आजाद और राजबबर समेत अने नेताओं ने हिस्सा लिया बैठक के बाद हुई प्रेस कॉंफेंस में बताए गया कि कॉंग्रेस यूपी की सभी 80 सीटों पर चुनाव लड़ेगी गुलाम नवी आजाद ने मीडिया को संबोधित करते हुए कहा कॉंग्रेस अपने दम पर चुनाव लड़ेगी और चौकाने वाले नतीजे लाएगी राहूल गांदी जी के नितृत में कॉंग्रेस पार्टी पूरी शक्तिक से के साथ अपनी विचारधारा यो आजादी से पहले थी गांदी जी के सबे से लेकर आज तक जिस विचारधारा का हम पालन करते रहे हैं उस विचारधारा का पालन करते हुए हम ये अलेक्षट लोग सभा में डटके लड़ेगे और भारतिये जन्ता पार्टी को पराजे देगे आजाद ने पीम नरेंद मोधी पर निशाना साधते हुए कहा कि आज वे देश के प्रधान मंत्री हैं उसे कॉंग्रेस ने आजाद करवाया है राजबबर ने कहा कि कल से आजाद भीड यहां नजर आ रही है यानि अखलेश मायवती की प्रेस कॉंफिंस से ज्यादा लोग यहां मौजूद हैं सपा बासपा ने लोगसभा की 38-38 सीटों पर मिलकर चुनाव लड़ने का फैसला किया है वहीं कॉंग्रेस को एक तरहा से किनारा करते हुए महज दो सीटे दी है इस पर पार्टी अध्यक्ष राहुल गांधी ने दुबई से प्रतिक्रिया देते हुए कहा था कि कॉंग्रेस अपने दम पर चुनाव लड़ेगी और चौकाने वाले नतीजे आएंगे। जुट्र मनमोहन सिंग भी मौजूद थे गुरु गोविन सिंग को नमन करते हुए पीम मोधी ने कहा कि गुरु गोविन सिंग ने खालसा पंथ के जर ये पूरे देश को जोड़ा है गुरु गोविन सिंग जी वीर्ता के साथ धीरता और धैर की अद्बुत मिसाल थे मारे हर गुरु ने न्याय के साथ खड़े होने का सबक दिया है उनके बताए मार्क पर चलते हुए आज केंद्र सरकार 1984 में 1984 में शुरू हुए अन्याय के दौर को न्याय तक पहुंचाने में जुटी है दसकों तक माताओं ने बहनों ने बेटे बेटियों ने जितने आंसु बहा हैं उन्हें पहुंचने का काम उन्हें न्याय दिलाने का काम अब कानून करेगा सुरक्षाबलों ने घाटी में आतंकी कमांडरों के सफाई के ओपरेशन औल आउट को जारी रखते हुए शनिवाराद दो आतंकियों को मार गिराया मारा गया एक आतंकी अल्बदर का चीफ कमांडर जीनत उल इसलाम उर्फ अलकामा उर्फ डॉक्टर उस्मान है जिसे उसके एक साथी के साथ यारी पूरा में मुटभेड के दोरान मार गिराया 12 लाग का इनामी जीनत मोस्ट वांटेड आतंकियों में से एक था बीए पास जीनत ने ही बीते दो सालों के दोरान मोस्ट वांटेड आतंकी रियाज नाइकू वा अन आतंकियों के साथ मिलकर पुलिस कर्मियों के परिजनों को निशाना बनाने की साजिश रची थी तीन पुलिस कर्मियों को अगवा कर मौत के घाट उतारने की साजिश में मुख्य भूमिका निभाई थी इसके अलावा 2017 में अनंत नाग के पास श्री अमरनात तीर्थी यात्रियों पर हमले में भी वेशामिल रहा जीनत दर्जनो आतंकी वारदात में वांचित था उसकी मौत सुरक्षा बलों के लिए बड़ी कामियाबी मानी जा रही है हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी इलाकों में रविवार को भारी बर्फबारी हुई इसके चलते मैदानी इलाकों में लोगों को अभी कुछ दिन और कडाके की ठंड का सामना करना पड़ेगा इस बर्फबारी का सर पूरे उत्तर भारत पर पड़ेगा उचाई वाले छेत्रों कुलू लाहूल स्पती मंडी सिर्मो और चंबा की उची चोटियों पर बर्वारी वा निचले इलाकों में व्यापक बारिश होने की संभावना है जिससे प्रदेश वासियों को कडाके की ठंड का सामना करना पड़ेगा मौसम विभाग के अनुसार 24 घंटे के दोरान नियुनतम तापमान वा अधिक्तम तापमान में सामाने से 1-2 डिग्री तापमान में कमी आई है चतीजगर के मुखमंत्री भुपेश बगेल ने पूर्व मुखमंत्री रमन सिंग पर निशाना साधते हुए का मेले का उदगाटन करने के बाद भुपेश बगेल ने पूर्व सी एम रमन सिंग पर करारा प्रहार करते हुए कहा कि रमन सिंग उदगाटुं के सरकार नहीं बल्कि खुद ही अपना उदग चलाने वाले सी एम थे CBI WAN मामले पर मुख्यमंत्री ने पूर्व मुख्यमंत्री डॉक्टर रमन सिंग पर निशाना साधते हुए कहा कि भारती जन्ता पार्टी की कतनी और करनी में काफी अंतर है डॉक्टर साहब की यारदाश अब कमजोर होती जा रही है 2012 के गजट पत्र में खुद ही CBI को 36 गड में वैन करने के लिए वो पत्र लिख चुके थे सिएम बगेल ने कहा कि 2019 में अलग उद्योग नीती के तहत उद्मियों को लाब पहुचाया जाएगा वहीं समविदा निउक्तियों को रद करने पर तर्क देते हुए उन्होंने कहा कि समविदा रद करने से ही युवकों को रोजगार मिल सकेगा नगर निगम की लापरवाही से लोगों को जोपडी में सर्द राते काटना पड़ रही है राजनन गाउ में आठ महीने पहले जिन लोगों के घर तोड़े गए थे उन्हें अभी तक आवास नहीं मिल पाए है राजनन गाउश शहर के नगर निगम छेत्र के आशा नगर में पक्के मकान का सपना दिखा कर लोगों के मकान निगम प्रशाशन द्वारा तोड़ दिये गए थे इसके बाद ठेकेदार और निगम की लापरवाही के चलते हित ग्राही परेशानी का सामना कर रहे हैं अब तक उन्हें पी-म आवास के तहद बनने वाले मकान नहीं मिल पाए हैं साथ गरीब परिवारों को पक्के मकान का सपना दिखा कर आठ महा पहले कच्चे मकान तोड़ दिये गए थे अब इन परिवारों को सर्द रातों में पन्नी की जोपड़ी और खुले आसमान के नीचे राद बितानी पड़ रही है बावजूद इसके प्रशाशन इसे गंभीरता से नहीं ले रहा है आठ महीने बाद भी एक भी मकान बन कर तैयार नहीं हुआ है उल्टे हित ग्राहियों की बैंक पास्बुक भी ठेकेदारों ने रख ली है यह लोग इतनी भीशर ठंड में जैसे तैसे गुजर बसर कर रहे है इन लोगों का कहना है कि आए दिन ठेकेदार काम बन कर देता है निगम अफसरों से जिला प्रशाशन तक इनकी सुनने वाला कोई नहीं है इस पूरे मामले में कलेक्टर भीम सिंग का कहना है कि ठेकेदार को समझाईश दी गई है जल्द ही हित ग्राहियों को मकान बना कर दे दिये जाएंगे रिवा पुलिस ने एटियम से ठगी करने वाले तीन बदमाशों को गरफतार किया है समान पुलिस ने घेराबंदी कर एटियम बदल कर लोगों से ठगी करने वाले आप राधियों को समान तिराहे के पास पकड़ा है पकड़े गए यूवकों के पास से 11 एटियम का चार सोनी के अंगूठी और चार मोबाइल सहित 51,000 रुपे बरामत किये गए है एसपी ने बताया कि समान पुलिस टीम ने यूवकों के पास से एक वेगनार कार भी जब्त की है जिसका उपियोग ठागी की घटना को अंजाम देने के बाद आरूपी भागने में करते थे ये परियादी हैं शिवेट चतुरवेडी इन्होंने आकर के ठाने पर रिपोर्ट किया था कि एक दिन पूर्ड वो जब वह समान ते रहा पर इस थी यूनियन बैंक का जो एटीम तो वहां पर जब पैसे निकालने गए थे तो वहां पर कुछ अग्याद बदमाशों ने इनके साथ धोका धड़ी करके इनका एटीम कार्ड बदल दिया तो वह पामले को जो ने देखा गया वह गंबीरता देखी गए साथ ही साथ में जब उनके पासबूख को पुरा कराये गया फर्यादी के तो पता चला कि अग्याद बदमाशों जिन्हों ने की एटीम कार्ड बदला थी उनके द्वारा एक जूरर के हाँ पर कुछ खरेटारी और शॉपिंग करे गया समान पुलिस की कारवाही में सामने आया है कि एटीम से ठगी करने वाले सभी बदमाश उत्तर प्रदेश के आजमगण के रहने वाले हैं जो रिवा वासतना में रहकर ठगी की घटनाओं को अंजाम देते हैं इससे पहले ऐसे ही ग्रोह का खुलासा मद्रदेश के छतरपूर में भी हुआ है संत हिर्दाराम नगर के विवेकानान जैनती के मौके पर स्कूली बच्चे विवेकानान की वेश भूशा में नजर आ इस अफसर पर बच्चों ने सूरे नमस्कार भी किया स्कूल के बच्चों ने सूरे नमस्कार किया वही नन्य मुन्ने बच्चे स्वामी विवेकानान की वेश भूशा में स्कूल पहुचे पूर्व पाश्यत्राजेश हिंगुरानी बैंकर्स क्लब के अध्यक्ष गुलाग जेठानी शिक्षावेद विश्णू गेहानी ने बच्चों को पुरुसकार दिये वही स्वामी विवेका नंद जैन्ती के अफ़सर पर दीप माला पगरानी संसकार पबलिक स्कूल में यूवा दिवस मनाया गया स्कूल के विध्यारतियों ने स्वामी विवेकानन्द की वेशूशा में उनके विचारों का बखान किया All India जवाहार नवोदे ऐलुमिनी मीट एवं मेराथन दोड का आयोजन भोपाल में हुआ All India जवाहार नवोदे ऐलुमिनी मीट एवं मेराथन दोड का आयोजन भोपाल के रविंद भवन में किया आयोजन एलिट नवोदेंस के तत्वधान में किया आयोजन में मोके अतिती के तोर पर मध्यप्रदेश के स्कूल शिक्षा मंतरी प्रभूराम चौधरी विशेश रू अच्छा कदम है और जब पूरे देश में नवोदे के जो विध्याला है हमारे स्वरगी प्रधान मंतरी स्री राजीव गांदी जी की सोच थी कि ग्रामिन के बच्चों के लिए एक अच्छी सिख्षा मिल सक है तो पूरे देश के एक एक जिले में नवोदे के जो इस्कू मेराथन दोड रखी है एक अच्छा कदम है देश की एकता के लिए मेराथन दोड रविंद भवन से शुरू होकर खानुगाओं तक गई शिक्षा मंतरी प्रभुराम चौधरी ने हरी जंडी दिखा कर मेराथन की शुरुवात की मेराथन में प्रथम दित्ते और तृते स् हमारे साथ मौजूद है वो मेराथन दोड वाले इस बताईए आप और करेंट्ली अरी बोपाल में पड़ रहा हूं और मैं प्रपल चातिश गर्स हूं जेनी महा समुझ से आप ने प्रपल प्राथन प्राथन रेस में जी बहुत अच्छा लग रहा है और मैं थैंक्स बोल अब तो मैं दानी रामबर कड़े जैन वी बार्गी निगा जवाल पूर से हूं थैंक्यू नहीं यह फर्स सेकेंड और थर्ड इस्थान प्राप्त करने नवाले ने बोदेन से हमारे पास कुछ पासाउट शात्र मौजूद हैं जिनसे बात करते क्या मैरातन क्या थी और इ जो रखी गई थी वह कहां से कहां तक रखी गए थी यह मैराथन जो है 11 किलोमेटर की टोटल मैराथन थी और यह जवाहर नवोदे विद्याला के पूर्व चात्रों द्वारा जो है यह आयोजित की गई थे अलाइट नवोदेन्स के द्वारा और इसका उद्देश इस एकता के संदेश को देखे और इसको फालो करें जाए नवोदेन्स चात्र का कहना है कि जो रखी गई है वो एकता का प्रतीक है धर्म जाती रही थे रेस कैमरेमें तरुली आदोक साब सत्किम सर्मा बेखनली भोपार आयोजन में रंगा-रंग सांस्कृतिक कारिक्रम भ देश भर के नवोदे से निकले हुए चात्र शामिल हुए और उन्होंने अपने अनुभव साजा किये आयोजन में चात्रों के साथ साथ नवोदे विध्धाले के शिक्षक भी मौजूद रहे में रंग जाती धर्म भेद रहे का प्रचार करना है आज दिनांक 13 जन्वरी 2019 को आयोजन मेराथन रेस अलीट नवोदेंस के द्वारा आयोजन मेराथन रेस को हमारे तीन परतिभागियों ने बखुवी पूरा किया है और ये तीनों फस्स सेगंड थार्ड है इसके लिए इलीट नवोदेंस इन तीनों परतिभागियों को सुब्कामना है देती हैं आइम वरी एक्साइटेट फॉर दिस माराथन इवन वी आर वरी एक्साइटेट फॉर दिस माराथन और ये बहुत ही अच्छा इनिशेटिव है पूरे नवोदेंस को जोड़ने का एक्शुली इ एवं जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा थे कारिकरम की अधिश्टा मध्यप्रदेश ठतिसगर के पूर्व मंत्री सत्य नरण शर्मा ने की राज इस्तरिये पुरुसकार समहरों में विधी एवं जनसंपर्क मंत्री पीसी शर्मा ने कहा कि आठवे दशक में सप्रे संग्रा कमला पार्क इस्थित आचार नरेंद्र देव पुस्तकाले में छोटे से रूप में शुरू हुआ था लेकिन आज यह संग्राले महा संग्राले का रूप ले चुका है कारिक्रम में पूर्व मंत्री सत्य नरण शर्मा ने कहा कि सप्रे संग्राले ने भोपाल ही नहीं को एक पहचान दी है दुनिया भर से यहां आने वाले शोधार्ती इसी का प्रमाण है कारिक्रम में डॉक्टर मंगला अनुजा द्वारा लिखी किताब भार्तिये पत्रिकारता नीव के पत्थर का विमोचन भी किया गया यह जो पुरुषकार मिला है बहतर समाचार चैन और बहतर समाचार संपादन और समाचारों की बहतर पुस्तूति के लिए जगदिस परजाद चतुरुवदी की समरती में मजे प्राप हुआ है यह पुरुषकार मुझे मेरी उपन्यास के लिए में दिया गया है जो दंड़कार ने नकसलवाद पर किंद्र पुस्त थी और उसमें नकसलवाद को लेकरके उन चीजों के वारे में बताया गया जो आम तरपर लोगों के अवदाना नहीं होती है और यह पुस्त का चुकि मैंने बोपाल में दिया गया तो ब्यक्तिकर तोर पर में लिए परिसनता का वैसा यह है कि यहीं से मैंने पत्रकारता की बढ़ाई किये रासकर पत्रकारता अकादमी में और पत्रकारता की ABCD में मैंने यहीं सीकिए और इसी परिसर में मैंने पत्र स्कूल में आप पढ़ते हैं अगर वही स्कूल आपका संबान करता है तो आपको निश्ची तोर पर गौर्व का विश्य होता है और आपको बहुत प्रसंट अभी होती है समहारों में पत्रकार धुर्व शुकला, कमलेश पारे, मनुझ पाठक, आलोग पंडिया, हरी अगराही, नीरश शिवास्ता, पुश्पेंद्र पाल सिंग, लेमुल लाल, अपर्णा खरे, ब्रहमवीर, प्रमीर पांडे, सीताराम ठाकूर, शरत बगेला और रिजवान खान क भी प्रुस्कृत किया गया, पत्रकार जनों को प्रशस्ती पत्र, चर्खा, शॉल और लेखनी भेट की गई, राजनन गाओं के दिग्विजे स्टेडियम में इस बार भी गरतंत दिवस की परेड नहीं हो पाएगी, जिला प्रशाशन के तमाम दावों के बावजूद मैदान पर आयुजित नहीं हो पाएगा, इस बार भी मिनिस्पल स्कूल मैदान में गरतंत दिवस समहरों का आयुजन किया जाएगा, मैदान भी पूरी तरहा तैयार नहीं हो पाया है, दो साल पहले दिग्विजे स्टेडियम के नवनिर्मान के लिए पुराने स्टेडियम को तोड़ दिया गया था, इसके बाद से गरतंत दिवस और स्टंतरता दिवस का जिला इस्तरिया आयुजन आइस्थाई तोर पर मिनिस्पल स्कूल मैदान में किया जा रहा था, पिछली सरकार ने दिग्विजे स्टेडियम का उधगाटन पूर्व मुखिमंत्री के हातों करवा दिया था, लेकिन स्टेडियम के भीतर मैदान अब तक नहीं बन पाया है, वहीं प्रशाशन द्वारा ठेकेदार को बार-बार समझाने के बावजूत काम अधूरा है। इसे तंग आकर लोगों ने कॉंग्रेस को मौका दिया है। आप लोगों ने इस चीज़ को बढ़ी हुखी देखा है। हमारे प्रदेश अब्जेक्स और वर्तमान में हमारे मुख्यमंत्री को इस प्रकार से फजाने के प्रियास किया गया और नहीं फजा पाये। और इसी प्रकार बहुत से दूसरे अन्ने प्रदेशों में भी कांग्रेस के नेताओं को कांग्रेस के मंत्रियों को दिल्ली CBI के मादिम से फजाने की कोशिश हुई है। उन्होंने कहा भाजपा दौरा CBI का दूर्पियों किया जा रहा है और कॉंग्रेस के नेताओं को फसाया जा रहा है। इसलिए प्रदेश में हमने CBI को आने से रोका है। जैसिंग ने एक बार फिर कहा बिलासपूर के ततकालिन कलेक्टर पी दयानन ने अपने कारेकाल में कवरधा कोर्बा और बिलासपूर में DMF फंड का दूर्पियों किया है। जिसकी फाइल खोली जा रही है। राज्य सरकार इस पर जल्द ही कारवाई करेगी। इस बुलेचिन में फिलहाल इतना ही आप देखते रहिए दखल न्यूज। दखल आपके हक में।